कमलनाथ सरकार में नदी नियास के अध्यक्ष बनाए जाने के बाद नर्मदा की निरिक्षिन को नर्सिंगपूर पहुंचे कम्प्यूटर बाबा ने नर्सिंगपूर के साकल घाट में नर्मदा से अव्याद उत्खनन करते वे पोकलेंड मशीन वर डंफर को रंगे हाथो प करके पकड़वाया था और स्टम जबलपूर माइनिंग अधिकारी ने आकर ततकाल कारवाई की वहीं शिवराद सरकार पर तंचकस्ति विकाह कि निर्मदा सेवा यात्रा के दुरान 6 क्रोड पोधा रोपन के दावे खोकले हैं 600 पोधे भी नहीं रोपे गए थे इसलिए हम को लेकर चल रही हैं हम पोधे लगानी की जगा भी देख रहे हैं और पोधा लगाने की त्यारी भी कर रहे हैं साती नर्मा दमया वैब खनन भी रोप रहे है और शिवराद सरकार की समय जो प्रश्टा चार हूँा उंस सब को जेल में डालने का काम करेंगी इसके लिए हम अधिकारी हमारे साथ थे तो दूसरी और जबरपुर के तरफ जो है वह एक वोकलेंड और घंफर हमने देखा चलते तुरह थमनाओं बैठ करके और इस तरह वा रहे थे सीमा में और फोन कर दिया तैसील शाफुरा धाना बेल खेडा में कि ततकाल जो है कारवाई के लिए पहुँचें माइनिंग अधिकारी पहुँचें और सारे लोग वहां से उन्होंने चल दिया मेरी ख्याल से 30 मिनड़ में लोग पहुँच गए हम यहां से नाओ से जैसे हम उस पार जा रहे थे कि पोखलेंड मसीन तो नहीं आ पाई वहीं खड़ी रही हमने उनको पकड़ लिया पर नाओ जो है हमने देखा कि उसमें बभर जो है वो चलता हुआ और तेज गती से वो बाहर निकाल लिया ऐसे मैंने जाकर के पूरे अधिकारी आने आ गए मैंने उन और पेड़ पोधे कहां लगेंगे कैसे लगेंगे उसके लिए भी हम तहकी काते हैं तो कहीं दिख रहे हैं जो पूरू में हमारे शिवराज सरकार थी उन्होंने इतना भरष्टाचार किया है जिसकी कोई सीमा नहीं है इसलिए हम मानने मुकमंत्री कमलनाजी से कहेंगे कि भी हो जिन्होंने नर्वदाय पर चल किया है ऐसे को छोड़ा ना जाए दन्यवाद